स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जितने भी हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं वो इस वीडियो को कृपया करके लास्ट तक ज़रूर देख लें। हो सकता है आपके काम की ये वीडियो हो या आपके शेयर करने से इस वीडियो के थ्रू किसी अपने दूसरे भूतपूर्व सैनिक का या उनके परिवारजन का लाभ हो जाए। कोई लेटेस्ट ऑर्डर जारी किया गया है। जितने भी हवलदार रिटायर्ड हैं, जिनको जाते जाते ऑनररी रैंक दो दे दी जाती है नायब सूबेदार की, उनका Pension Revision का पूरा का पूरा मसला है, पूरा लंबा चौड़ा मसला है, अब सुलझ में आ गया है। भारत सरकार ने, मिनिस्टर डिफेंस ने भी इसको मानकर रिवाइज्ड Pension टेबल जारी कर दी है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि 2009 में एक लेटर जारी किया गया था, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस का वो लेटर था, लेटर नंबर ये है। उसमें यह बताया गया था कि जिनको ऑनररी रैंक नायब सूबेदार की दी जाती है, जिन हवलदार को जाते जाते रिटायर्ड जाते जाते उनका जो नायब सूबेदार का जो रैंक है वो सिर्फ और सिर्फ पे Pension फिक्सेशन के लिए ही यूज़ किया जाएगा और दूसरे फ़ायदे उनको नहीं मिलेंगे। यानी कि ऑनररी रैंक के रिगार्डिंग आपको जो दी जाती है उसकी Pension आपको फिक्सेशन के टाइम नोशन पे फिक्सेशन होती है, तो नायब सूबेदार की जो बेसिक पे होती है उसके हिसाब से आपको नई Pension बढ़ोतरी के साथ मिलेगी। और किसके लिए एप्लीकेबल हुआ था ये? 1 जनवरी 2006 के बाद या उस तारीख को जितने भी हवलदार रिटायर्ड हुए हैं जिनको ऑनररी नायब सूबेदार के रैंक मिली है उनके लिए ये लेटर एप्लीकेबल था। तो जिनके ऊपर एप्लीकेबल हुआ वो तो खुश थे, पर 2006 से पहले वाले थे उनको भी तो ऑनररी रैंक दी गई थी, तो उनका क्या कसूर था? तो इस कसूर को नहीं था तो ये मामला कहाँ गया? हमारे एएफटी चंडीगढ़ में गया। एएफटी चंडीगढ़ ने फैसला सुना दिया, किसके पक्ष में? जो 2006 से पहले रिटायर्ड है उनके पक्ष में। किसने ये पूरा का पूरा केस लड़ा और सारा पूल जो है 2006 से पहले जितने भी रिटायर्ड हवलदार हैं जिनको नायब सूबेदार ऑनररी रूप में दिया गया है उन सब के लिए ये लागू हो गया। एक आदमी ने लड़ाई लड़ी, उनका नाम है एक्स हवलदार होशियार सिंह। इनको भी ऑनररी नायब सूबेदार की रैंक दी गई थी। इन्हीं के कर कमलों से इन्हीं ने हिम्मत करके ये पूरा का पूरा केस लड़ा और जितने भी 2006 से पहले के रिटायर्ड हवलदार हैं उनको नई Pension बढ़ोतरी के साथ दिलवाने का काम किया है। एक बार प्लीज़ इनके लिए कमेंट बॉक्स में thanks ज़रूर लिखें। एक्स हवलदार होशियार सिंह जी है, इन्होंने एएफटी चंडीगढ़ में ये केस लड़ा और सभी अपने पूल के हवलदार्स के लिए उनके हक की जो लड़ाई लड़के अपना फ़ायदा दूसरों को भी पहुंचाया। देखिए, चंडीगढ़ की बेंच बेंच ने ये इनका सारा का सारा मसला सुना और इन्होंने केस फाइल किया था 2013 में। दोस्तों, लड़ते लड़ते केस लड़ते लड़ते 2017 में इनका फाइनल डिसीजन आया और होशियार सिंह जी को तो इनका फैसला जो मिला था उसका फ़ायदा मिला ही, साथ ही लाखों Pension भोगियों को भी इसका फ़ायदा मिला है। कब से कब तक मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एएफटी चंडीगढ़ ने भारत सरकार के जितने भी डिपार्टमेंट थे उनको आदेश दे दिया है कि 2006 से पहले रिटायर्ड हैं हवलदार जिनको नायब सूबेदार की ऑनररी रैंक दी गई थी रिटायरमेंट के टाइम, उनको भी नई सुविधा जो आप दे रहे हैं, नायब सूबेदार की रैंक के हिसाब से नौसन पे फिक्सेशन करके Pension रिवाइज करने की जो सुविधा है वो 2006 से पहले वालों को भी दिया जाए। अब सरकार का क्या कहना है, ठीक है कोर्ट का ऑर्डर है तो हम मान गए हैं, हमारा क्या है। इन मिनिस्ट्री ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है, पर छोटी सी इसमें कंडीशन ये है कि आपको जो Arrear मिलेगा ना वो 1 जनवरी 2006 से बाद ही मिलेगा। अगर आप 2006 से पहले रिटायर्ड हो चुके हैं, मान लीजिए आप 1980, 90, 95, 2004 कभी भी रिटायर्ड हुए हो, पर आपको आपकी पे फिक्सेशन जनवरी 2006 से और उसका Arrear उसी तारीख से मिलेगा, उससे पहले का नहीं मिलेगा दोस्तों। और जितने भी Pension Revision उसके बाद एक दो बार हुई हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के लेटर के द्वारा, वो भी आपके ऊपर अप्लीकेबल होंगी। रिवाइज लेटर भी, जो रिवाइज टेबल है आपकी, वो भी इस लेटर में दी गई है, वो आप मैं आपको नीचे दिखाऊंगा। इसके अलावा जितनी भी Pension डिसबर्सिंग एजेंसीज हैं, यानी कि आपकी वो मिलते होंगे Pension आपकी बैंक से मिलती है, जहाँ भी पीसीडी इलाहाबाद आपका हेडक्वार्टर है, जो आपका Pension Revision अथॉरिटी है ना, उनको Pension डिसबर्सिंग एजेंसी को आदेश दे दिया है कि आप फटाफट से Pension Revision कर दीजिए। इस लेटर के हिसाब से कोई भी फर्दर क्लैरिफिकेशन नहीं दी जाएगी। जिनकी नौकरी 15 साल या 15 साल से ऊपर है, क्वालिफाइंग सर्विस जिनकी, उनको फटाफट से आप नई Pension Revision टेबल जो इस लेटर के अंत में दी गई है उनको देख के फटाफट नई Pension देना शुरुआत कीजिए, जो इस कैटेगरी में आते हैं। जो Arrear है मैं आपको बता दूं 2006 से पहले का अब कभी भी रिटायर्ड हुए हो नहीं मिलेगा। 1 जनवरी 2006 से ही आपको Arrear मिलेगा। अगर आपकी नौकरी 15 साल से कम है और फिर भी आप Pension पा रहे हैं, किसी भी केस में हो सकता है, चाहे वो स्पेशल Pension हो, इनवैलिड Pension हो या डिसेबिलिटी Pension हो, तो आपके केस को पीसीडी इलाहाबाद को रेफर किया जाएगा। उसके बाद ही आपकी Pension Revision इस कैटेगरी में होगी। जिनकी 15 साल से ऊपर नौकरी है उनके लिए तो Pension डिसबर्सिंग एजेंसी फटाफट करके एक दो महीने में आपका खाते में क्रेडिट Arrear के साथ कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि इस Pension बढ़ोतरी का आप कम्यूटेशन ले तो वो सुविधा आपको नहीं मिलेगी। नोशन पे फिक्सेशन होगा आपका, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है आपको रिटायरमेंट ग्रेचुटी कितनी मिली थी, कितनी ली है आपने, और दूसरे रूल्स एंड रेगुलेशन डिस्चार्ज या इनवैलिडेंट के टाइम में जो थे वो आपको कोई भी इसमें इफेक्ट नहीं डालने वाले हैं। कोई भी ओवर पेमेंट अगर आपका है तो वो इसमें एडजस्ट किया जा सकता है, क्योंकि अच्छा खासा Arrear आएगा और उस Arrear के तौर पर आपका जो नोशन जो ओवर ड्यू है, कुछ भी आपने ओवर पेमेंट है, Pension आपको ज़्यादा दे दी गई है या रिकवरी आपके अगेंस्ट में प्रोसेस, प्रोसेस में है, तो उसकी ओवर पेमेंट का एडजस्ट किया जा सकता है। कोई भी पेंशनर्स है वो चाहता है कि मैं तो अब जो है कुछ कैटेगरी के आपको पता ही होगा, मैं नाम नहीं लेना चाहता, जो भी हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं जो आज इस दुनिया में नहीं है, तो उनके परिवार को इस कैटेगरी में जो आते हैं उनको लाइफ टाइम Arrear दिया जाएगा। लाइफ टाइम Arrear का अमाउंट आपको पता ही हो कि इस टाइम पे कितना मिलता है। जितना भी अकोमुलेशन होगा 1 जनवरी 2006 से उनका सारा का सारा Arrear दिया जाएगा। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का जो लेटर था ना 2010 वाला 2009 वाला, जिसमें शुरुआत में कहा गया था कि 2006 के बाद वालों को ये सुविधा मिलेगी, उसमें जो वो रूल्स एंड रेगुलेशन थे वे सेम टू सेम ही रहेंगे। कुछ गाइडलाइंस हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री की जो उस लेटर में दी गई थी वो भी सेम टू सेम रहेंगे। यानी कि जो लेटर था ना 2009 वाला वो 2006 से पहले वाले और बाद वालों के लिए अब समान रूप से लागू हो गया है। अब मैं आपको टेबल दिखा देता हूँ। तो आपको पता ही होगा दो ग्रुप थे, एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप। एक्स ग्रुप वालों के लिए टेबल ये है दोस्तों, रिवाइज टेबल आपकी अब revise basic pay pension sorry revise pension आपकी इतनी होगी जो इस टेबल में दिखाई गई है। अगर आप एक्स ग्रुप में हैं और क्वालिफाइंग सर्विस आप यहाँ से देख सकते हैं, उसके कॉरस्पॉन्डिंग टेबल से आप देख सकते हैं आपकी नई Pension दोस्तों कितनी बनने वाली है, रिवाइज्ड बेसिक Pension. इसके अलावा वाई ग्रुप में है तो आप यहाँ से देख सकते हैं, पूरी की पूरी टेबल है। इसको धीरे धीरे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ। अगर आपको ये लेटर चाहिए, पीडीएफ फाइल इसकी चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा वीडियो के नीचे, मैं आपको ये लेटर दे दूंगा और आप इसको आराम से बैठ के इसका संज्ञान ले सकते हैं। 21 फरवरी 2020 को ये लेटेस्ट ऑर्डर जारी किया गया था। आज की इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ सारे के सारी समस्याएं, डाउट आपकी दूर हो गई होंगी। तो फटाफट इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिले और आपके एक शेयर से क्या पता किसी का लाभ हो जाए, किसी के परिवार को मोटा खासा Arrear मिल जाए और उनकी ज़िंदगी बन जाए। तो मैं आपसे यही दुआ करता हूँ। होशियार सिंह जी के लिए कमेंट बॉक्स में thanks लिखने के बाद इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए जय हिंद।